तो हाई CUT aspirants, अगर आप सभी CUT aspirants ने अभी जो आपका application form release हुआ है, उसको भरते समय अपने subject mapping के दोरान, अपने university mapping के दोरान, कुछ इस तरीके की गलतियां कर दी, जो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, तो आप सभी का 10%, 20%, 50% नहीं, 99% और अगर मैं बूलू तो 100% chances कि आपका Delhi University application form reject कर दे, तो आप सभी को कुछ ऐसे चीज़े मैं बताने वाला हूँ, जिनको लेके, extreme care रखना है अपने application form भरते समय, and even guys, मैं आप सभी को example भी show करूँगा, कि यार ये देखो, इस बच्चे ने ये गलति करी, तो इसके portal पर ये लिख क्या, ये देखो यार इस बच्चे ने ये गलति करी, तो उसने मुझे ये message बेजा, कि किसी course के लिए भी eligible नहीं हो पाया, तो मैं आपको example भी show करूँगा, Now, सबसे पहला and सबसे common reason जिसकी वजह से, आपका application form reject हो सकता है, that is, didn't give exam of subjects you have in your class 12th, अभी आप सभी अपने test paper selection करेंगे, test paper selection में, अगर आप लोगों ने ऐसे subjects fill कर दिये, जो आपके 12th के अंदर नहीं है, तो उस particular subject के mark consider नहीं किये जाएंगे, and आप सभी का 99% chances होगा, कि application reject भी हो जाए, now, कई सारे से बच्चे मैंने पिछले साल देखे, बहुत बच्चे थे, science stream से belong करते हैं, commerce stream से belong करते हैं, बट वो करना चाहते हैं, BA का course, right now, इसमें जो science and commerce के बच्चे हैं, उन्हें ये लगता है, कि यार मुझे अगर graduation, humanities के subject से करना है, तो मुझे CVT के अंदर भी humanities का exam देना पड़ेगा, बिल्कुल भी नहीं, आप सभी के class 12 में जो अपने subjects हैं, आपको अपने subject का exam देना है, जितने marks आपके आएंगे, उस mark के basis पे आपको BA का course मिल जाएगा, आपको humanities का अगर course करने हैं, तो humanities के exam देने के जरुत नहीं है, now, इस तरीके की गलती guys, प आपको ये लिखके दे दिया कि आपका जो application status है, that has been rejected, non-fulfillment of the subject mapping criteria, subject mapping criteria यही होता है, कि आपके class 12 में जो exams है, आपको वही class 12 के subject subject के लिए भी देने थे, लेकिन नहीं दिये, तो आपका application form reject हो गया, आपके चैनल को subscribe करना मत भूलेगा, आपके पूरे form filling process के अंदर मैंने complete help provide करी है, चाहे आपको tutorial चाहिए हो, वो provide किया, आप सभी को universities जानी थी, courses जानी थी, वो बता दिया, best subject combination कैसे आप select कर सकते हैं, और असल में सही subject and सबसे safest combination क्या है, यह मैंने आपको बता दिया, और अब आप मैं आप सभी को mistakes के बारे में भी बता रहा हूँ, complete awareness आप सभी को म यह सारी चीज़े में आप सभी की solve करूँगा, जैसे कि मैंने आप सभी को बोला है कि आपको अपना जो subject combo है यह बहुत अची तरीके से फिल करना है, और जो subject combo है, इससे related में already detailed video बना चुका हूँ, मैं आपको यह सिखाया है कि कैसे आप सभी खुद अपना bet के subject selection कर सकते है और मेरे opinion में, आपके लिए सबसे safest और सबसे bestest combo कॉंबो कॉंसा है, आप उपर i button पे click करके उसको जरूर देख सकते हैं, बहुत अच्छे से समझाया है, इस mail को आप सभी पढ़िए, इस mail में यह जो बच्चा है, यह बोलता है कि भाया, मैंने दो subject लिए एक language ले लिया, मे यह बच्चा BA करना चाहता है, BA के लिए requirement है, one language plus three domain, अब यहाँ देखो, इसने two domains दी, one language दिया, बट एक domain गाया बहुत है, तो यह eligible नहीं हुआ, इसी तरीकी की गलती पिसे साल कई बच्चों ने करी थी, अपना subject selection करते समय, तो यह चीज आप सभी के साथ ना हो कि at the end, बच्चों को देखने को मिलती है, जिसकी वज़े से उनका application form reject हो जाता है, that is submitting wrong cast certificate, बहुत बार मैं आप सभी को बता चुका हूँ, अपनी category wise document के अंदर भी, कि आपको only and only central अपना जो cast certificate है, उसको submit करना है, अगर आप सभी state का cast certificate submit कर देंगे, तो आपका वो cast certificate accept नहीं किया आपका जो central cast certificate का format है, कुछ इस तरीके से दिखता है, और इसी format में आपका भी cast certificate बना होना चाहिए, so please आपका जो cast certificate है, यह मैं बोल रहा हूँ, SC, ST, OBC, EW, के बच्चों को सही cast certificate ही submit करियेगा, जिसके बाद आता है हमारा fourth reason and that is basically discrepancy in documents, ऐसा बहुत सारे students के साथ देखने जड़ी होई है, इसी के mother के name में एक extra spelling जड़ी होई है, कोई surname में issue है, इस तरीके के जो issues होते हैं, यह सब आप सभी का जब university verification होता है, वहाँ पर पंगा create कर देता है, now, जाधतर जो colleges होते है, mostly colleges आपको बोलते है, एक और chance देते है, one more chance आपको मिलता है, कि आप हमें सही document ज जिसका जरूर ध्यान रखेगा, एक और reason जिसके वज़से आपका application reject हो सकता है, that is submitting fake documents, कई बार ऐसे देखा गया, आज से कई साल पहले, यह तो बहुत होता था, क्यार, class 12 की जो mark sheet होती है, बच्चे, fake class 12 की mark sheet बनवा लेते थे, Delhi University में admission पाने के लिए, बाद में जाके इस प अच्छे से आपका number देखा जाएगा, क्या class certificate number है, किसने sign किया है, कौन SDM है, यह सारी details आपकी अच्छे से cross check होती है, कोई भी अगर problem देखी, कुछ भी fake document आपने बना के देखी, यह over smart बने की कुशिशकरी, your admission is going to be cancelled, इस चीज का आप सभी को धान रखना है, no fake documents, nothing, now, 6th आती है guys, आप सभी का not selecting universities carefully, now, यह चीज से आपका form reject नहीं होगा, इस वज़े से आप कई universities के लिए eligible ही नहीं होपाऊगे, now, आप सभी अगर न, NTA का information bulletin पढ़ें, उसमें यह चीज क्लियरली mentioned है, कि अगर कोई बच्चा CUT application form भरते समय, किसी university को fill करना भूल जाए, बट ब उनों universities ने ऐसे बच्चों को admission में participate नहीं करने दिया, जिन बच्चों ने अपने application, CUT application form fill करते समय, BHU का नाम नहीं भरा, एंड AU का नाम नहीं भरा, तो प्लीज, इस समय पर जब आप अपना university selection करोगे, CUT application form भरते समय, तो जितनी भी universities में आप admission लेना चाहते हैं, एक ही ब करते हैं, आपका university की द्वारा form release होगा, तो उस समय, बहुत सारे बच्चों का application reject हो जाता है, इस reason की वज़ा से, ना होता क्या है ना, कि आपका जो university है, कई सारे ऐसे colleges होते हैं, university के अंदर बहुत lenient होते हैं, कई होते हैं, जो colleges आपके strict होते हैं, वो outright आपको reject कर देते हैं, लेकिन कई होते हैं, जो lenient होते हैं, अगर कोई भी document में problem दिखी, अगर कहीं पर भी दिख्कत दिखी, तो आपको मौका दिया जाएगा query race करके, query race करके कि भईया, आप मुझे ये document इतने से इतने दिनों के अंदर provide कर दीजे, अगर आप सभी ने stipulated time के अंदर, वो document नहीं provide किया, उनकी query को answer नहीं किया, तो आपका application reject हो जाता है, पिछले साल ये चीज़ कई सारे बच्चों के साथ मुझे देखने को मिली थी, so ये सारे reasons थे जिसकी वज़े से आपकी जो university है, आपका application form reject कर सकती है, मेरा आप से request होगा, please जो मैंने गलतियां बताएं, उनको ध्यान से देख लेना, वापस से review कर लेना कि कोई इस तरीके की आप गलतियां ना कर रहे हो, please guys इस चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा, इस तरीके की बहुत सारे informational videos मैं आप सभी क्लिए ला रहा हूँ, best subject combination की detail video आपको मिल गई है, university से related और भी कई चीज़ें आपको जानने को मिलेगी, सो आपकी हरीकिक जरूरत को मैं पूरा कर रहा हूँ, बस एक request मेरी आप से रहेगी कि हमारी में महनत को थोड़ा appreciate करिये, चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा, मिलते हैं आपकी अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the very best!